नमस्कार दोस्तों मैरा तमसिंग और आप सबी का ट्रीकर नियूज में स्वागत है जैपुर में नाबालिक लड़की के साथ सामुहिक दुसकर्म वारदात को अंजाम देने वाले तीनों आरोपी फरार वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें जैपूर के भंकरोटा इलाके में एक नाबालिक लड़की के साथ कतित तौर पर तीन लोगों ने दुसकर्म कर दिया इस मामले में पुलिस ने तीन आरोपियो के खिलाफ मामला दर्ज किया है जैपूर पुलिस आरोपियो की तलास कर रही है पुलिस का कहना है कि जल्द आरोपियों को गिरफतार कर लिया जाएगा एजनसी के अनुसार रवीवार को नाबालिक लड़की के साथ सामुहिक दुस्क्रम किया गया इस मामले की सिकायत मिलने पर सोमवार को मामला दर्ज किया गया इस मामले में पुलिस ने कहा कि पीडिता लड़की का मेडिकल परिछन कराया गया जिसके बाद उसका बयान दर्ज किया गया या मामला जैपूर के भांकरोटा इलाके का है पुलिस ने कहा कि पीडिता के पिता ने पुलिस में सिकायत दर्ज कराई इसमें तीन लोगों पर सामोहिक दिसकर्म का मामला दर्ज किया गया आरोपियों की पहचान राहुल, राजवीर और नक्स के रूप में की गई पुलिस ने कहा कि आरोपियों को पकड़ने के प्रयास जारी है पुलिस अधिकारियों ने बताया कि सिकायत के आधार पर तीनों आरोपियों के खिलाफ IPC और फॉक्सो अधिनियम की धाराओं के तहट मामला दज किया गया है आप सबी का इस पर क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें तब तक के लिए जैहिन जैभारत